नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांगवी। बिहार में कोरोना का जो रफ्तार है अब कम होता हुआ नजर आ रहा है। जो आंकड़े हैं उसमें अब कमी देखी जा रही है, लेकिन आज जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें आज फिर से जो कोरोना के आंकड़े हैं वो आठ सौ पैंसठ हैं। आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग ने आज जो अपडेट जारी किया है उसमें अगर टॉप तीन जिले की बात करें तो पटना, बेगूसराय और मुजफ्फरपुर तीन ऐसे जिले हैं जहां सबसे ज़्यादा आज कोरोना के केस मिले हैं। आपको बता दें कि पटना में 432 केस मिले हैं। इसके साथ ही पटना जो है सबसे पहले पायदान पर है। अगर दूसरे नंबर की बात करें तो वो है मुजफ्फरपुर, जहां 110 मरीज मिले हैं। वहीं तीसरे नंबर की बात करें बेगूसराय में जो है अड़सठ मरीज मिले हैं। तो आपको बताते हैं कि जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें बिहार के अन्य जिलों में क्या कुछ स्थिति है वो हम आपको बताते हैं। तो आज जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें अररिया में पाँच मरीज मिले हैं, अरवल में तीन मरीज मिले हैं। वहीं अगर बात औरंगाबाद की करें तो वहाँ पाँच मरीज, बांका में आठ, भागलपुर में ग्यारह, भोजपुर में दो, बक्सर में तीन, दरभंगा में तीन, ईस्ट चंपारण में चार, गया में आठ, गोपालगंज में ग्यारह, जमुई में छः, जहानाबाद में सात, कैमूर में नौ, कटिहार में पाँच, खगड़िया में पाँच, किशनगंज में नौ, लखीसराय में पाँच, मधेपुरा में बारह, मधुबनी में सत्रह, मुंगेर में दस, नालंदा में तेरह, नवादा में अठारह, पूर्णिया में दस, रोहतास में चार, सहरसा में एक, समस्तीपुर में चार, सारण में तीन, शेखपुरा में आठ, सीतामढ़ी में एक, सिवान में तेरह, सुपौल में तेरह, वैशाली में चार और वेस्ट चंपारण में बारह मरीज मिले हैं। तो ये था स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया है, जिसमें बिहार में जो है वो कुल कोरोना के जो आज केस मिले हैं वो आठ सौ पैंसठ है। अगर वही बिहार में टोटल मरीजों की बात कर ले तो बिहार में दो लाख तेईस हज़ार चार सौ सतहत्तर हैं। वहीं अगर एक्टिव केस की बात कर ले बिहार में तो सात हज़ार पाँच सौ छियानवे हैं। अगर बिहार में रिकवरी रेट का जो मामला है अगर उस पर हम बात करें, बिहार में जो रिकवरी रेट है वो अभी सबसे आगे चल रहा है। बिहार में जो रिकवरी रेट है वो छियानवे दशमलव चार छः प्रतिशत है, जो कि किसी अन्य राज्य से दस प्रतिशत ज़्यादा है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए Nation News के साथ। नमस्कार।